Root root root. दोस्तों ये root है क्या? आपने अक्सर सुना होगा root के बारे में कि आप अपना mobile phone root कर लीजिए, उसकी मदद से आप वाईफाई, किसी के वाईफाई का पासवर्ड पता कर सकते हैं या फिर आप किसी के मोबाइल का डाटा चुरा सकते हैं root करने से। तो दोस्तों आज की वीडियो में जानेंगे root के बारे में, पूरी नॉलेज दे दूंगा आपको, क्योंकि दोस्तों हम सारे दिन मोबाइल में सॉफ्टवेयर चढ़ाते रहते हैं तो हमें कुछ तो नॉलेज होगी root के बारे में। तो मैं चाहता हूं दोस्तों अपनी ऑडियंस को बताऊं root के बारे में, इसको करने से फ़ायदा होता है हमारे मोबाइल में या फिर एक बहुत बड़ा नुकसान होता है। आपको ये ऐप डाउनलोड करनी चाहिए या फिर नहीं करनी चाहिए, अपना mobile phone आपको root करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों आज की वीडियो में जानते हैं। तो जानने के लिए दोस्तों वीडियो को लास्ट तक देखना। तो शुरू करते हैं वीडियो को।
सीखो ऐसा जो काम आए, बिल्कुल फ्री, बिट्टू सर से।
हेलो दोस्तों, मेरा नाम है बिट्टू और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल Biittoo Phone. आज के वीडियो में बता देता हूं आपको root के बारे में, root से रिलेटेड जितनी भी क्वारीज आपकी हैं वो मैं सारी आपको बताऊंगा। काफ़ी कमेंट आ रहे हैं कि root के बारे में बताइए सर, root करने से क्या होता है। ये बता देता हूँ दोस्तों, साफ शब्दों में अगर मैं आपको बताना चाहूँ तो root का मतलब होता है आप अपने लीगल mobile phone को इलीगल बना देते हैं root की मदद से। ये root करना चाहिए या नहीं करना चाहिए? तो मेरी सजेशन ये है दोस्तों कि आपको कभी भी अपने mobile phone को root नहीं करना। और जब आप नया फ़ोन एक ख़रीदते हैं तो एक साल तक तो आपको बिल्कुल भी root करना ही नहीं है, क्योंकि जैसे ही आपने root कर दिया तो आपकी जो कंपनी ने गारंटी दी होगी ना, एक साल की वारंटी दी जाती है सर्विस सेंटर की तरफ से। किसी भी कंपनी का आप मोबाइल ले लीजिए, चाहे सैमसंग हो, ओप्पो, वीवो, किसी भी कंपनी का हो दोस्तों, सबकी पॉलिसी ये है कि root करने से आप अपने mobile phone की जो गारंटी वारंटी होती है इसे आप अवॉइड कर देते हैं। क्योंकि जैसे ही आप root करने के बाद किसी भी सर्विस सेंटर पर जाएंगे तो वो जैसे ही कनेक्ट करेंगे अपने सिस्टम से, उसके बाद उनके सिस्टम में लिख के आ जाएगा कि रूटेड डिवाइसेस कनेक्ट, तो वो फ़ौरन डिवाइस को निकाल के आपके मोबाइल को वापस दे देंगे कि भाई ले जाओ, आपने गारंटी से ख़त्म कर दिया है इसको। तो दोस्तों ऐसे में हमारा भारी नुकसान हो जाता है, क्योंकि हम किसी की भी वीडियो देख के किसी की बातों में आकर root करना शुरू कर देते हैं अपने मोबाइल को, कि root कर लेते हैं। root करना ये क्या होता है, root अब बता देता हूँ root के बारे में। root करने से बेसिकली क्या होता है, आपके mobile phone के अंदर जो सीपीयू, जो प्रोसेसर लगा हुआ है, इसके प्रोग्राम को हैक करता है। ये रूटिंग ऐप जो होती हैं ये उसको हैक करती हैं। फिर समझ लीजिए आसान भाषा में सीपीयू के बारे में, सीपीयू क्या काम करता है एक mobile phone में। सीपीयू जो काम करता है वो उसकी मेंटेनेंस का काम करता है पूरे mobile phone की, कि स्पीकर को कितनी आवाज़ देनी है या फिर चार्जिंग के लिए कितनी वोल्टेज उसको प्रदान करनी है, या फिर आप कह लीजिए रिफ्रेश रेट डिस्प्ले का कितना रखना है, ये सारी मेंटेनेंस सीपीयू करता है। और जब आप अपने mobile phone को root कर देते हैं तो जो कंपनी की जो प्रोग्रामिंग की होती है सीपीयू के अंदर, वो प्रोग्रामिंग को वो डिस्ट्रॉय कर देता है। उसके बाद सीपीयू फिर अपनी तर, अपने तरीके से काम करना शुरू कर देता है। आप उससे कुछ भी इलीगल एक्टिविटी करा सकते हैं। तो उसकी वजह से आपका mobile phone गर्म भी होने लगेगा और कभी आपका टच लैग करने लगेगा या फिर कभी हैंग होने लगेगा सिस्टम आपका, आपका mobile phone जो भी होगा।
वो हैंग भी होने लगेगा। तो दोस्तों काफ़ी प्रॉब्लम आ जाती है root करने की वजह से। तो root, मेरा सजेशन ये है कि root कभी मत करना, भूल कर भी मत करना ऐसी ऐप, क्योंकि बहुत सारी इलीगल ऐप इंटरनेट पर ऐसी पड़ी हैं जो आपको बेवकूफ़ बनाती हैं कि भाई root कर लीजिए और आप किसी का वाईफाई का पासवर्ड पता कर सकते हैं। भाई कुछ नहीं होता, जिस बंदे ने किया वो मुझे करके बता दे। हम सारा दिन मोबाइल में सॉफ्टवेयर ही चढ़ाते रहते हैं, हम <laughs> कुछ तो थोड़ी बहुत तो नॉलेज होगी दोस्तों हमको इसके बारे में। तो ऐसा कुछ नहीं होता, कोई ऐप नहीं होती ऐसी कि आप किसी के वाईफाई का पासवर्ड पता कर पाएँ root के, root की मदद से। root करने से आपके फ़ोन का सत्यानाश ज़रूर हो जाता है, ये तो पक्का है। उसकी लाइफ ख़त्म हो जाती है, आगे जाके उसमें प्रॉब्लम्स आने शुरू हो जाती हैं, बैटरी बैकअप कम देना शुरू कर देता है, सेट हैंग होना शुरू हो जाएगा। ये ऐसी ऐसी बेकार की ऐप के चक्कर में आप ना पड़ें तो बेहतर है। तो दोस्तों root के बारे में मैंने आपको बताया कि root एप्लीकेशन ये हमारे फ़ोन में क्या काम करती है, हमारे मोबाइल को किस तरीके से नुकसान पहुंचा देती है। तो दोस्तों आपको बिल्कुल नहीं करना है root, इसके चक्कर में बिल्कुल मत पड़ना, ठीक है दोस्तों। तो ऐसी जानकारी मैं लेकर आपके पास आता रहूँगा और जो भी मैं जानकारी दूंगा ना दोस्तों, मैं आपको जेन्युइन जानकारी दूंगा, कभी भी आपको फेक जानकारी कोई नहीं दूंगा। अगर मैं कोई जानकारी किसी ऐप के बारे में अगर मैं बताऊंगा तो मैं उसे खुद करके भी दिखाऊंगा, क्योंकि कई वीडियोज़ मैंने ऐसी देखी हैं जो जिन्हें देख के हंसी आती है कि ऐसे भी लोग मौजूद हैं जो ऐसी ऐसी बातें बताते हैं कि root कर लीजिए, उसके बाद किसी का वाईफाई का पासवर्ड आपको पता चल जाएगा या फिर आप किसी का डाटा देख सकते हैं। ऐसा कुछ नहीं होता है। आप root करने के बाद पछताओगे, क्योंकि root करने के बाद अनरूट नहीं कर सकते आप, ये भी ध्यान रखना दोस्तों। आप अगर ये सोचो कि root कर दिया मैंने, अब गलती हो गई तो इसको अनरूट कर लेते हैं। अनरूट करने की भी ऐप आती है मगर वो अनरूट होता नहीं है। आप सर्विस सेंटर जाओगे जब आपको पता चल जाएगा, वो फ़ौरन बता देंगे भाई साहब root हो चुका है, गारंटी से ख़त्म है, जो भी कुछ काम कराओगे पैसा लगेगा। तो दोस्तों ऐसा नुकसान हमें झेलना है क्यों, बेकार की ऐप के चक्कर में ना पड़ें, मेरी सजेशन तो यही है। तो दोस्तों ठीक है, मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।